Hello everyone, welcome to Jassiopedia. तो आपने बहुत सारी वीडियोस देखी होंगी जहां पर आपने देखा होगा कि makeup कैसे करना है, लेकिन ये वीडियो ऐसी है कि जहां पर आपको पता चलेगा कि makeup कैसे नहीं करना है। क्योंकि मैंने जो makeup किया, बेसिकली मैंने फर्स्ट टाइम makeup किया था, मतलब फाउंडेशन वगैरह फर्स्ट टाइम लगाया था। नॉर्मल makeup तो वही लिपस्टिक, बिंदी, आई शेडो तो हल्का फुल्का कोई भी लगा लेता है। तो ये मैंने फर्स्ट टाइम ना, बेसिकली क्या हुआ, मैंने चार्मेसी का बहुत सारा वीडियोस देखा था, charmacy milano का। तो मुझे लगा कि मुझे भी मंगवाना चाहिए, शायद मैं भी एक अच्छी makeup कर सकूँगी, एक अच्छा makeup कर सकूँगी। लेकिन मुझे लास्ट में पता चल गया कि ये मेरी गलतफहमी थी। खैर एनी how, मैंने मॉइस्चराइज़र लगा लिया। पहले मैंने मुंह धोया, मैंने कोई टोनिंग वोनिंग नहीं करी, मुंह धोया सिंपली, और मैंने अपना फेवरेट वाला मॉइस्चराइज़र, वो peach milk मॉइस्चराइज़र जो आता है, वो लगा लिया। और उसको मैंने बहुत अच्छे से मतलब फेस में, मतलब फेस की स्किन में बहुत अच्छे से अब्जॉर्ब कर लिया। अच्छा, मैंने सबसे पहली जो गलती करी वो ये करी कि मैंने जो भी प्रोडक्ट्स लगाए वो सिर्फ फेस पर लगाए, गर्दन पर या गर्दन के आसपास नहीं लगाए। ये मेरी सबसे बड़ी मिस्टेक थी। अब मैंने फेस पे जब वो मॉइस्चराइज़र लगा लिया, उसके बाद मैंने ये swiss beauty का प्राइमर है, ये मेरे को बहुत पसंद है। बेसिकली क्या होता है कि मैं जब भी makeup करती हूँ ना, makeup जो मेरे वाला makeup होता है वो जब करती हूँ ना, तो उसमें मैं क्या करती हूँ, जो swiss beauty की बीबी क्रीम है उसके साथ ये swiss beauty का प्राइमर मिला के ना बस लगा लेती हूँ। तो उससे भी काफ़ी अच्छा सा, देखो मैं ये तो नहीं कहूँगी कि बहुत अच्छा बेस बन जाता है, बट हाँ फेस पे अच्छा सा ग्लो आ जाता है। मतलब कुछ भी वो तो नहीं छुपते हैं, जैसे ये रेडनेस है फेस पे या डार्क सर्कल्स हैं, ये सब छुपते तो नहीं है, बट ठीक है रहता है। और एक ये देखा है पिंपल, जब भी कहीं जाना होता है, जब भी कोई ओकेजन होता है, पिछली बार मैंने ब्रदर के घर पे पार्ट पे जाना था तो ये चीक पे ना पैच हो गया था, और इस बार जाना है तो इस बार ये पिंपल हो गया और इतना गंदा लगता है। ये मैंने ना उसके बाद कंसीलर लिया, ये भी swiss beauty का लिया। swiss beauty के एक्चुअली प्रोडक्ट्स बड़े ही अफोर्डेबल है, तो मैंने वो लिया और मैं कैसे सूंघ सूंघ के लगा रही हूँ। बेसिकली मुझे यही लग रहा था कि कहीं ज़्यादा ना लग जाए, एक तो कैमरा पे makeup कर रही हूँ, कहीं कार्टून ही ना लगूँ। तो धीरे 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 बहुत थोड़ा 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 करके लगा रही थी कि जिससे ना <coughs> बहुत, मतलब अभी देखो मेरे पास टाइम भी नहीं था। बेसिकली करवा चौथ की ये वीडियो है, ये करवा चौथ पे मैंने किया था। क्या हुआ कि बाहर लेडीज़ इकट्ठे हो चुकी थी, तो मुझे अब जाना भी था, मेरे पास इतना टाइम भी नहीं था कि मैं दोबारा फेस वॉश करके ये दोबारा makeup करूँगी, तो इतना टाइम नहीं था। मेरी इतनी अकल नहीं है कि कंसीलर के लिए, मुझे बाद में किसी ने बताया कि कंसीलर के लिए ये वाला ब्रश नहीं होता है, बट मैं तो यूज़ कर चुकी थी। खैर कोई बात नहीं ना, है ना, आप भी समझदार हो कि जिसको makeup नहीं करना आता वो तो ऐसे ही करेगी, ऊट पटांग कुछ भी करे जा रही हूँ। और पता है मेरे को ना सब्र भी नहीं था, मतलब जितना मैंने इससे किया है ना, ब्रश से कर रही थी, उसके बाद मैं उसको हाथों से ही जो भी टैप टैप करके उसको, मैंने इतनी सारी वीडियोस देखी थी makeup की, इतनी सारी वीडियोस makeup tutorial देखे थे, सिर्फ इसलिए क्योंकि ब्रदर की मैरिज है और मेरे को उसके लिए जाना है। अब बेसिकली ये जिस दिन मैंने किया ना मेकअप, मैं वही उसी दिन मैं वही बता रही हूँ आपको, मैं पोस्ट इसलिए नहीं कर पाई क्योंकि फर्स्ट का करवा चौथ था, सेकंड को हमें भाई की शादी के लिए अमृतसर के लिए निकलना था, तो मेरे पास टाइम ही नहीं था, ना एडिटिंग का टाइम था, ना ही मतलब किसी तरह की <coughs> वॉइस ओवर का टाइम था, कुछ भी नहीं था, तो इसलिए मैं ये पोस्ट नहीं कर पाई। अब इससे पहले मैंने एक वीडियो पोस्ट कर दिया है वीरे की वेडिंग के नाम से, वो हमने की है जो हमने फर्स्ट नाइट को, फर्स्ट नाइट मतलब फर्स्ट डे की नाइट जब हम वहाँ पे पहुँचे थे, वो बोले फर्स्ट डे की नाइट को जो हमने मस्ती करी। अच्छा, ये charmacy milano का है, ये मुझे 1049 समथिंग का पड़ा था फाउंडेशन। अच्छा, फाउंडेशन की कंसिस्टेंसी बहुत अच्छी है, थोड़ा लिक्विड ही है, बहुत ज़्यादा वो थिक नहीं है, ठीक है। फाउंडेशन की जो कंसिस्टेंसी है वो ठीक है, तो आप इस पे पैसा खर्च सकते हो। मतलब अच्छा वो था, उसका जो बिल्ड है वो भी अच्छा है, इजीली बिल्ड हो जाता है, कुछ ज़्यादा वो नहीं था। हाँ, बट मुझे लगा कि जब मैंने फेस वॉश किया, जैसा कि ये क्लेम करते हैं कि ये वाटर प्रूफ है, लेकिन जैसे ही मैंने फेस पे पानी डाला जब फेस वॉश करने के लिए रात को, तो वो इजीली निकल गया था। कि मुझे ये नहीं हुआ था कि मुझे फेस को बहुत रगड़ना पड़ा या कुछ मेरे को मेकअप रिमूवर से ही साफ़ करना पड़ा, नहीं, पानी से इजीली निकल गया था। तो ये मैंने छोटे छोटे से डॉट्स बना लिए और उसके बाद मैंने इसको कोशिश की कि मैं ब्रश से एब्जॉर्ब कर दूं, लेकिन अच्छा ये देखो मेरी बेवकूफ़ी, मैंने सिर्फ फेस पे लगाया, गर्दन पर नहीं लगाया। ये सबसे बड़ी बेवकूफ़ी है, क्योंकि पता है क्या हुआ था, जब मैं रेडी होकर गई ना अपने बच्चों के सामने, मेरे बच्चे कहते हैं मम्मी अच्छे तो लग रहे हो, लेकिन गले के कलर में और इसके चेहरे के कलर में बड़ा फ़र्क लग रहा है। तो बड़ा एम्बैरेसिंग था वो, बड़ा एम्बैरेसिंग था। तो मैंने क्या किया, गले में चुन्नी डाल के रखी सारा टाइम और पूरी कोशिश करी कि कहीं से भी चुन्नी इधर उधर ना हो जाए, कि मतलब गले का कलर और ये कलर सा। और ये देखो, ये फाउंडेशन लगाने के बाद ना, मतलब मैंने बड़ी कोशिश की कि मैं अच्छे से इसको कर लूँ जैसे मैंने सीखा था इतने दिन, मैंने आपको बताया ना makeup tutorials मैंने देख देख के, लेकिन फिर भी मैं लग तो पाउडर वाली माई रही थी। इतना अजीब लग रहा था, इतना अजीब लग रहा था, मुझे करना आता नहीं है, इसको कैसे करूँ, क्या करूँ, कैसे ना करूँ। लेकिन मैंने सोचा था कि चल मैं कोशिश तो कर ही सकती हूँ ना एटलीस्ट, कि लगाया है नहीं प्रोडक्ट, बस वहाँ पे मेरे को लगा कि मेरा जो चेहरे पे एक्स्ट्रा लग गया वो नीचे, और इतने सारे की ना ज़रूरत नहीं थी एक्चुअली, मेरे को बहुत ज़्यादा फेस पे लग गया, मुझे ऐसे लग रहा था कि, और मेरे ख्याल से ब्यूटी ब्लेंडर से अगर मैं करती ना तो ज़्यादा अच्छा होता, पता नहीं यार, मेरे ख्याल से तो बहुत कुछ हो सकता था, मेरे ख्याल से ये भी हो सकता था, मेरे ख्याल से वो भी हो सकता था, लेकिन मैंने इस दिन makeup करके ना एक चीज़ तो पक्का सीखी है, जो मैं आपको वीडियो के लास्ट में बताऊंगी कि मैंने क्या सीखा इस अपने makeup से। तो मैं ये पूरी अच्छी तरह से ये पाउडर वाली माई बन गई। और पता मैंने इतनी बेवकूफ़ियाँ करी है makeup करते टाइम, इतनी बेवकूफ़ियाँ करी, और वो भी ऐसी ऐसी जिनकी मतलब मैं अपने आप से भी उम्मीद नहीं करती है। देखो ब्रश से लगा लिया लेकिन फिर भी चैन नहीं है, हाथों से तो करना ही करना है मुझे, क्योंकि मुझे ऐसा लग रहा था कि मैं बहुत ज़्यादा अजीब सी चिट्टी सी लग रही हूँ, तो मुझे बड़ा गंदा लग रहा था वो। मतलब मेरे को ऐसा लगा कि makeup वो जो फाउंडेशन था ना वो पूरी तरह से स्प्रेड भी नहीं हुआ, वो पूरी तरह से मतलब स्प्रेड नहीं, मतलब मैं क्या कहूँ, वो पूरी तरह से एब्जॉर्ब नहीं हुआ था स्किन में, या मुझे नहीं पता, मुझे कुछ अच्छा सा नहीं लग रहा था। एक्चुअली मैंने कभी किया नहीं है इस टाइप का makeup. एक्चुअली मैंने आपको बताया ना, मैं बीबी क्रीम ही यूज़ करती हूँ, मैंने फाउंडेशन कभी यूज़ किया ही नहीं। So this is the first time I used foundation. अच्छा, अब सोने पे सुहागा, मेरा जो आईब्रो पेंसिल था वो भी गुम गया। मेरा आईब्रो पेंसिल नहीं मिल रहा है एट ए टाइम, मुझे अभी आईब्रो पेंसिल चाहिए था, नहीं मिल रहा। तो मैंने क्या किया कि जो मेरा लिप लाइनर था ब्राउन कलर का, मैंने उसी से ही अपनी आईब्रोज़ भी थिकन आउट कर ली, क्योंकि अब वो तो मेरे बेसिकली ये सर्जरी का मार्क है ना, तो वो दिखता है, तो इसलिए मैंने इसको थिकन आउट करने के लिए अपना वो जो आईब्रो पेंसिल नहीं मिली, तो इसलिए मैंने लिप लाइनर ही यूज़ कर लिया था। तो बहुत ज़्यादा तो नहीं, लेकिन हाँ थोड़ा बहुत कुछ तो फ़र्क पड़ ही गया था, मतलब ठीक लग रही थी, क्योंकि मेरी आगे ना आईब्रो पे आगे आगे ग्रोथ कम है। और वो करने के बाद मैंने लगा लिया लिप लाइनर। अब लिप लाइनर मैंने ब्राउन ही यूज़ किया, क्योंकि मेरे किसी एक स्टूडेंट की मदर है जो कि makeup artist है, उन्होंने मुझे बताया था कि अगर आप ब्राउन लिप लाइनर यूज़ करते हो ना, तो वो आपके लिप्स को ना एक कॉन्टोरिंग देते हैं, आपके लिप्स को एक अच्छी शेप देते हैं। तो मैंने मतलब जितना ज्ञान मैंने अर्जित किया था कुछ यूट्यूब वीडियोस से, कुछ फेसबुक की वीडियोस से, कुछ आसपास लोगों को पूछ पाछ के, मैंने वो सारा अपना ज्ञान इस makeup में झोंक दिया। लेकिन अब ये देखो, मैंने तीसरी जो गलती करी है, मैंने आईलाइनर, अच्छा ये चार्मसी का आईलाइनर है, ये मस्ट बाय है, बहुत बढ़िया प्रोडक्ट लगा मुझे। ये जो इनका आईलाइनर है ना, ये मुझे बहुत इतना स्मूथ है, इतना मस्त है कि मैं क्या ही बताऊं आपको, सच्ची में बड़ा अच्छा लगा मुझे, बहुत बहुत अच्छा लगा। तो आप इसको, तो मैं ना जो भी मैंने प्रोडक्ट्स ख़रीदे हैं, जो भी मेरे प्रोडक्ट्स हैं, मैं ये सारे लिंक वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। ये तो मुझे सच्ची में बड़ा अच्छा लगा है, ये आईलाइनर तो बहुत ही बढ़िया लगा है। और <coughs> इसके बाद मैंने लगाया ब्लश। ये देखना, मैंने ज़रा से दो डॉट छोटे छोटे से लगाए थे, लेकिन मुझे नहीं पता था कि ये दो डॉट ना मेरे चेहरे को बिल्कुल वो जैसे वो होता है ना, क्या बोलते हैं उसको, क्या बोलूँ मैं, मतलब जैसे हम रामलीला के लिए रेडी हो रहे होते हैं ना, मैं वैसी लग रही थी। मुझे ऐसे लग रहा था जैसे मेरे को अभी किसी ने आमंत्रण देना है कि आइए बालिके, आपके रोल का टाइम आ गया है। एक्चुअली रामलीला का मेकअप, रामलीला का आर्टिस्ट लग रही थी। ओ भाई, मैं अपने आप को देख के डर गई। मैंने कहा यार मैं ऐसे तो बाहर नहीं जा सकती, अब कुछ तो करना पड़ेगा। तो बस अपने हाथ जगन्नाथ, वापस से मैंने अपने हाथों का इस्तेमाल किया और ये इतना सारा जो मैंने, अच्छा मैंने थोड़ा सा प्रोडक्ट लगाया था, पता नहीं इतना सारा कैसे हो गया। या तो ब्लशर मतलब ये जो है वो बहुत अच्छा है, या फिर और तो कोई रीज़न हो नहीं सकता। लेकिन मैं सच्ची मुच्ची रामलीला का आर्टिस्ट लग रही थी और मैं इतनी अपने आप से वो परेशान हो गई। मुंह धोने का टाइम नहीं था मेरे पास, तो मैंने क्या किया, ऐसे ही हाथों से ना अपने कर लिया। ये फिर भी काफ़ी बेटर हो गया। उस टाइम तो मैं बहुत ही बुरी लग रही थी। अब मैंने क्या किया पता है आपको, अब मतलब ये पहले करना चाहिए था, जब हम कंसीलर लगाते हैं उसके ऊपर मैंने देखा था उसके ऊपर ये जो लूज़ पाउडर होता है उससे सेट करते हैं। मैं भूल ही गई, मैंने वो भी नहीं किया। अब मैंने इतना सारा पाउडर लगा लिया, उसके बाद ये देखो उड़ कैसे रहा। अच्छा एक चीज़ और, पाउडर को कभी भी डायरेक्ट फेस पे नहीं लगाना। ये मैंने बहुत सारी वीडियोस पे देखा था, पाउडर को क्या किसी भी चीज़ को डायरेक्ट फेस पे नहीं लगाना है। जैसे हाइलाइटर है या पाउडर है या फिर मतलब जो भी ऐसे लूज़ चीज़ें होती हैं उनको डायरेक्ट नहीं लगाना चाहिए। आई शेड वगैरह थोड़ा सा उनको वो डस्ट ऑफ करके फिर लगाना चाहिए। लेकिन वही है ना, वो यूट्यूब का ज्ञान था, तो यूट्यूब के जैसे वीडियो बंद हुई वो भी बंद हो गया, ख़त्म हो गया, दिमाग ही नहीं चलता। अब देखो मैंने सबसे महान गलती क्या करी, आई शेड लगाया ही नहीं और आईलाइनर लगा लिया। सबसे बड़ी मिस्टेक। मेरे जैसा दिमाग किसका है यार, I swear. इतनी वीडियोस देखने के बाद भी मैं ऐसी गलती कैसे कर सकती हूँ, मुझे नहीं पता। ये चार्मसी का ही मैंने आई शेडो मंगवाया था, बहुत बढ़िया। मतलब इसका शेड यहाँ पर तो नहीं ठीक से आया क्योंकि मैंने क्या किया, आईलाइनर पहले लगा लिया, अब उसके बाद मैं ऊपर ऊपर से लगा रही हूँ। लेकिन ये देखो, ये इसका पिगमेंट बहुत अच्छा पिगमेंट है और बहुत ही अच्छा इसका शेड आता है। मैंने इसको ना बाद में ऐसे यूज़ करके देखा था, बहुत अच्छा आ रहा था। तो ये मैंने आई शेड को भी ना इस तरह से ब्रश की हेल्प से लगा लिया। हालांकि <clears throat> इसका कोई लुक नहीं आया आई शेड का, रीज़न बीइंग <coughs> लाइनर ऑलरेडी लगा हुआ था, तो मतलब एक्चुअली में ये कार्टून पंती हुई है मेरे साथ, मेरे को खुद को समझ नहीं आया। तो उसके बाद मैंने क्या किया, अपना लाइनर फिर से ठीक करा, क्योंकि जब आई शेडो लगा रही थी तो लाइनर के ऊपर ऊपर आ गया था कहीं कहीं पर, तो मैंने अपना आईलाइनर फिर से ठीक कर लिया। अब मुझे नहीं लग रहा कि मेरा आई शेडो नज़र भी आ रहा था, लेकिन मेरे को सेटिस्फेक्शन थी कि मैंने लगा लिया। अब ये देखो, अब मैंने ना मस्कारा यूज़ किया, इतनी जल्दी पड़ी हुई थी क्योंकि लेडीज़ सारी इकट्ठी हो चुकी थी बाहर, और अभी तक मैंने ना कपड़े डाले थे ना मैंने ज्वेलरी डाली थी, मतलब ना मैं सीरियसली, और ऊपर से आवाज़ों पे आवाज़ें आ रही थी कि भैया बाहर वो सब इकट्ठी हो गई हैं, इकट्ठी हो गई हैं। एक तो ना पैनिक इतना कर देते हैं ना सब लोग, कोई आ जाए तो इतना पैनिक होने लग जाते हैं। अब ये देखो, मेरे को कुछ आता तो है नहीं, मतलब एक्चुअली आपको पता चल गया होगा कि मेरे को मेकअप नहीं आता करना। अब ये चार्मेसी की लिपस्टिक मुझे बहुत बढ़िया लगी, जैसे आईलाइनर लगा था ना, वैसे आई शेड भी अच्छा था, पर ये शेड भी बहुत अच्छा था लिपस्टिक का। और ये लिपस्टिक मुझे एक्चुअली बहुत अच्छी लगी है, इसमें जो शीन थी, जो स्मूथनेस थी, ऐसे बटरी है ना, बटरी लिपस्टिक, मज़ा आ गया, बहुत बढ़िया लिपस्टिक है ये और मुझे बहुत अच्छी लगी। खैर अपनी तरफ से तो मैं काफ़ी हद तक तैयार हो गई थी बिना मस्कारे के। अब मैंने लगाया हाइलाइटर, ठीक है। हाइलाइटर का भी मैंने क्या किया कि मैंने सिर्फ जो अपने हाई पॉइंट्स है ना फेस के, उस पर लगा लिया, वो भी ढंग से नहीं मैं लगा पाई, मेरे को नहीं लग रहा है, देख रहे हो उड़ कैसे रहा है। रीज़न बीइंग मैंने डस्ट ऑफ तो किया नहीं, सीधा सीधा फेस पे लगा लिया, ये भी मेरी बहुत बड़ी गलती थी। तो मतलब मुझे समझ में नहीं आया, मैंने ये मेकअप किया है अपने आप को अच्छा करने के लिए, या ये मेकअप मेरी एक यादगार है कि भाई मुझे मेकअप दोबारा नहीं करना है अपने आप, तो बिल्कुल नहीं करना है। क्योंकि अगर मेकअप इस तरह का होगा, ऑब्वियसली आप देख सकते हो गर्दन में और फेस में फ़र्क लग रहा है। मतलब मेरे को सच्ची लगा कि मैं नेक्स्ट टाइम मेकअप तो पक्का नहीं करूँगी, लेकिन अब जो कर लिया था वो कर लिया था, अब और कोई ऑप्शन नहीं था मेरे पास। बस मेकअप पूरा हुआ नहीं हुआ, लेकिन मेकअप फिक्सर क्योंकि ये बाहर पड़ा था, सामने सामने पड़ा था, मुझे दिख रहा था, तो इसलिए मैंने कहा ये भी लगा लेती हूँ। और इतना सारा लगा लिया कि चलो मेकअप फिक्स रहेगा। उसके बावजूद जब पानी मैंने जैसे ही फेस पे डाला तो फाउंडेशन पूरा उतर गया। तो मुझे फाउंडेशन वर्थ हाइप नहीं लगा, लेकिन आप बताओ, मतलब आप देख के बताना, मुझे पता है वैसे। और यार ये मत कहना कि इतनी गलतियां करी हैं, ऐसा मेकअप किया वैसा मेकअप किया, वो सब मुझे पता है, ठीक है। तो आप मत बताना यार, कुछ मत <laughs> बताना, मुझे पता है कि मेकअप बिल्कुल अच्छा नहीं हुआ। खैर कोई बात नहीं, मैंने कोशिश की, that is more important. Bye.